और पुलिस अपराध की रोकथाम को लेकर एक तरफ जहां कई तरह के दावे कर रही है, वहीं अपराधियों का मनोबल थमने का नाम नहीं ले रहा है। अभी पुलिस रुपेत हत्याकांड की गुत्थी को सुलझा भी नहीं पाई है कि दूसरी तरफ बिहार की राजधानी पटना में बेखौफ अपराधियों ने जेडीयू छात्र नेता को गोली मार दी। उन्हें गंभीर अवस्था में अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मामला बख्तियारपुर इलाके का केवल बीघा गांव का बताया जाता है। बताया जा रहा है कि जेडीयू नेता आलोक तेजस्वी पर अपराधियों ने अचानक हमला किया और गोली मारकर फरार हो गए। आलोक तेजस्वी पटना जिला ग्रामीण के युवा इकाई के अध्यक्ष हैं। जानकारी के मुताबिक फायरिंग की वारदात को उस वक्त अंजाम दिया गया जब जेडीयू नेता आलोक तेजस्वी कहीं जा रहे थे। वहीं अचानक हुई इस गोलीबारी से इलाके में दहशत का माहौल है। तुरंत ही पुलिस की टीम मौके पर पहुंची और घायल जेडीयू नेता को अस्पताल पहुंचाया, जहां उनकी हालत अभी गंभीर बताई जा रही है। पुलिस टीम तुरंत मामले की जांच में जुट गई है और अपराधियों की तलाश भी कर रही है।